अस्सलाम वालेकुम dear learners, potential entrepreneurs and entrepreneurs in action, welcome in the video. Video में हम बहुत अहम बात कर रहे हैं। हमने एक सीरीज़ शुरू की थी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट की, फिर उसमें हम आए ट्रेडमार्क पे। ट्रेडमार्क के डिस्कशन के अलावा हमने कहा था हम आपके लिए बहुत अहम डिस्कशंस लेकर आएंगे जिसमें पेटेंट है, जिसमें कॉपीराइट है, जिसमें डिज़ाइन है। तो इसी सिलसिले में बात हो रही है। मेरे को होस्ट हैं Dr. Rizwan Saleem और अपने स्टूडियोज़ में हमने बुलाया है सीनियर Lawyer असद अब्बास भट्ट साहब को। बहुत अहम डिस्कशन है ख़ास तौर पे उन एंटरप्रेन्योर्स के लिए जो एंटरप्रेन्योर्स कोई नई चीज़ इन्वेंट करते हैं, क्योंकि बात हो रही है Patents की। So first of all Asad, thank you very much for joining us. सबसे अहम सवाल, पेटेंट क्या है और गवर्निंग लॉ जो है पहले वो बता दीजिए कि पेटेंट को कौन डील कर रहा है,
देखिए, पेटेंट भी जिस तरह से ट्रेडमार्क का जिक्र हुआ, ये एक मैनिफेस्टेशन है आपकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की और प्रॉपर्टी राइट्स की, फिर उसके बाद आपके आ जाते हैं। तो बिल्कुल Patents भी जिस तरह से आप अपने ट्रेडमार्क के रजिस्ट्रेशन करवाते हैं, Patents का बुनियादी तौर पर जो डोमेन है वो आपके फार्मूलाज के ऊपर आता है। जैसे आप मेडिसिन की अगर बात करें, जैसे आप अभी आजकल अगर कोरोना का जो वो है चल रहा है, उसके अंदर आप अगर मेडिसिन की बात करें, आप इस तरह के दूसरे फार्मूलाज की बात करें, जैसे ब्रिवेजेस हैं, जैसे आपके कुकिंग ऑयल्स जो तैयार करने के फार्मूलाज हैं, तो पेटेंट बेसिकली उससे मुतालिक होता है। लेकिन अगर आप बात देखें तो आपको पता चलता है कि आपका एंटरप्रेन्योर, उनको सारी चीज़ों की ज़रूरत है। जैसे वो ट्रेडमार्क के रजिस्टर करवाएं तो अगर कोई मेडिसिन तैयार करने वाली कंपनी है तो ट्रेडमार्क के अलावा उनको Patents की भी ज़रूरत पड़ सकती है। अगर उसके ऊपर अपना वो कोई वी लॉग या अपनी कोई एडवर्टीज़मेंट बना दें तो आपको पता चलता है कि उनको कॉपीराइट्स की भी ज़रूरत पड़ गई। तो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट बेसिकली उन सारी चीज़ों को ही कैटर कर रहे होते हैं। लेकिन Patents का क्योंकि आपने पूछा है तो इसको अगर आप फ़र्क पैदा करना चाहें कि ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन क्या है और ये Patents क्या है, तो पेटेंट बेसिकली फार्मूलाज और आपके आ, उस चीज़ों की तरफ जाते हैं। ट्रेडमार्क जबकि आपके मार्का के आपके नाम की तरफ या आपके डिज़ाइन जिसको आप सामने रख के अपनी प्रोडक्ट या सर्विसेज को सेल करते हैं उसके मुतालिक है।
गवर्निंग लॉ के बारे में बता दीजिए।
गवर्निंग गवर्निंग लॉ इसके अंदर जो है वो दो हज़ार में ऑर्डिनेंस मिलता है, और जिस तरह से दो हज़ार एक के अंदर हमें ट्रेडमार्क का ऑर्डिनेंस मिलता है, उसके अंदर तफसीली जो है वो आपको प्रोविजंस मिलती हैं। इसके अंदर रूल्स भी आपके आ जाते हैं जो गालिबन दो हज़ार एक में आए, उसके अंदर आपके डिफरेंट फॉर्म्स, आपने कब अप्लाई करना है, चीज़ों की स्पेसिफिकेशन क्या होती है, वो तो आप एक एक चीज़ को पकड़ेंगे तो वो डिस्कशन बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है। लेकिन मैं यहाँ पे ये कहना चाहूँगा कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन जो है उनकी वेबसाइट के ऊपर काफ़ी ज़्यादा मटेरियल मौजूद है, उनके ट्यूटोरियल मौजूद हैं, तो आप केस टू केस डिपेंड करेगा कि आप क्या चीज़ लेके उसको आप उसकी डिटेल जानना चाहते हैं।
ठीक हो गया। अच्छा असद, जो कि हमारी इन वीडियोस का ताल्लुक इस बात से भी होता है कि हम एंटरप्रेन्योर्स को सेंसिटाइज कर सकें कि वो लीगली अपने आप को, अपने बिजनेस को, अपने आइडिया को, अपने फार्मूलाज को किस तरह से प्रोटेक्ट कर सकते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, पेटेंट अगर आप फाइल नहीं करते, रजिस्टर नहीं करते, अपने आप को लीगली प्रोटेक्ट नहीं करते, आपने अपने एक्सपीरियंसेस के बेस के ऊपर हमें बताइएगा क्या क्या नुकसानात देखे हैं, यानी इन अदर वर्ड्स हम अपने एंटरप्रेन्योर्स को सेंसिटाइज करना चाह रहे हैं कि ये ज़रूरी क्यों है।
देखिए, बहुत ज़रूरी है। जैसे ट्रेडमार्क का तज़किरा हुआ या डिज़ाइन की बात करते हैं, उसी तरह से आप कोई formula after you know investigation और एक्सपेरिमेंटिंग सो मेनी ईयर्स आप कोई मेडिसिन अगर ईजाद करते हैं, आप कोई आ, इस तरह से कोई सिरप ईजाद करते हैं जो आपका कोरोना के लिए है या कोई भी किसी भी बीमारी के लिए चीज़ है, तो वो आप देखते हैं कि आपने एक काविश के बाद, आपने एक मेहनत के बाद अपनी एक चीज़ तख्लीक की है, तो वो अगर आप उसको प्रोटेक्ट नहीं करते तो कोई दूसरा बंदा उसी फार्मूले को चुरा के जो है वो अप, अपने नाम से रजिस्टर करवा लेता है, तो बाद में आपके लिए साबित करना मुश्किल हो जाएगा। क्योंकि जब आप तहकीक के मराहिल में होते हैं या रिसर्च के मराहिल में होते हैं तो आप उस वक़्त आप अपनी चीज़ों को एविडेंस नहीं कर रहे होते। <clears throat> तो आपने अगर मार्केट में सेल की और वो रजिस्टर नहीं थी, तो मैंने देखा कि जी ये तो बड़ी काम की चीज़ है, तो उसको अपने नाम से रजिस्टर करवाया जाए। तो जैसे अभी कोरोना का दौर है, तो अगर इस टाइम कोई इस तरह की मेडिसिन आती है जो श्योरिटी के साथ ये कहती है जी कि कोई भी जो है वो वर्जन आ जाए उसका कोरोना का, ये उसके लिए इफ़ेक्टिव है, तो आप इमेजिन करें कि उसकी कितनी ज़्यादा बिक्री होगी या उसका कितनी ज़्यादा मार्केट होगी। लेकिन वो एक तहकीक या मेहनत के बाद आई है, तो उसके लिए उसकी प्रोटेक्शन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उस मेडिसिन से ज़्यादा उसकी प्रोटेक्शन ज़रूरी है। तो ये ये तो है।
बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा, रजिस्ट्रेशन के हवाले से रिजवान के कुछ सवाल थे।
ये बताइए असद साहब कि जो पेटेंट की रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस क्या वो ट्रेडमार्क वाला ही है या उससे मुख्तलिफ है?
देखिए, मोर और लेस सिमिलर है। जैसे आप अगर बात करें कि अवेलेबिलिटी उसकी जांचना पड़ेगी और डिटेल में आगे जाके ज़ाहिर है ये फार्मूला के रजिस्ट्रेशन है, तो इसके अंदर आपको सैंपल्स और एक आपकी पूरी जो है बॉडी बैठती है जो उसके अंदर कंसर्न जो है, मिसाल के तौर पे आप अगर मेडिसिन की बात करें तो उनके अंदर जो है वो उनके लेबॉर्ट्री के जो एक्सपर्ट्स हैं वो बैठते हैं, फिर फिर हिस्ट्री देखी जाती है, तो उस सेंस में थोड़ा बहुत मुख्तलिफ हैं, लेकिन मोर और लेस इसका आप देखें तो ट्रेडमार्क से मिलता जुलता आपका प्रोसीजर आपको नज़र आता है।
इसमें भी अपोजिशन के इम्कानात होते हैं, जिस तरह ट्रेडमार्क में अपोज़ कर सकते हैं कोई आपको, तो इसमें भी अपोजिशन होती है या इसमें इसमें कोई और तरीका है, कोई और क्लेम आ जाता है किस इस इसमें?
देखिए देखिए रिजवान, इसके अंदर नेचर जो है वो ऑब्जेक्शन की मुख्तलिफ हो सकती है। मिसाल के तौर पे इसमें सबसे बड़ी ऑब्जेक्शन जो है वो ऑर्गेनाइजेशन खुद ही होती है, क्योंकि बेसिकली फार्मूला से रिलेटेड है, तो पहले तो वो उस फील्ड से रिलेटेड एक्सपर्ट जो है उनकी बॉडी उसका जो है वो उसको तैनात किया जाता है या उसको मुकर्रर किया जाता है।
आ, उसके बाद वो देखते हैं कि जी पहले से ये ऑलरेडी जो चीज़ें हैं उससे कैसे मुख्तलिफ हैं। फिर क्योंकि ये फार्मूला से रिलेटेड होती है, इसके अंदर साइड इफ़ेक्ट्स आपको पहले डिक्लेयर करना पड़ते हैं कि जी मिसाल के तौर पे कोई मेडिसिन का फार्मूला है तो वो बताते हैं जी कि ये हाइपरटेंशन के जो मरीज़ हैं वो उसको इस टाइम लें या इस मिकदार में लें या पहले डॉक्टर की हदायत के मुताबिक लें। तो अपोजिशन सबसे पहले तो इसके अंदर आपकी वो बॉडी होती है या ऑर्गेनाइजेशन होती है जिसके पास आप रजिस्टर होने जा रहे हैं, वो सबसे बड़ा मरहला है। उसके बाद फिर देखना ये पड़ता है कि कोई दूसरी जो कंपनी है उसकी मेडिसिन से ये किस तरह से मुख्तलिफ है। अगर आप उसी के फार्मूले को किसी नए ब्रांड के साथ दे रहे हैं तो फिर आप उसकी वायलेशन कर रहे हैं, तो वो आपका रजिस्टर नहीं होगा। तो अपोजिशन आपको इन वन सेंस और अदर सेंस तो रहती है, उसके बाद आपके आपके नाम पे जाके रजिस्टर होता है।
ये एक्सपेंसिव तो नहीं होता पेटेंट रजिस्ट्रेशन का जो प्रोसेस है?
देखिए, एक्सपेंसिव एक्सपेंसिव इस सेंस में तो जाहिर है कि आप किस लेवल की लीगल एडवाइस ले रहे हैं। मिसाल के तौर पे जाहिर है इसके अंदर एक लॉ एक्सपर्ट इन्वॉल्व होते हैं, वही चीज़ों को जो है वो तरतीब देते हैं, उनकी सारी ऑर्डर के अंदर चीज़ें करते हैं। तो डिपेंड करता है कि आप किस Lawyer से या किस लीगल एडवाइज़र से आप करवा रहे हैं। तो फिर लॉयर्स की फ़ीस तो जो है वो केस टू केस वेरी करती है और अपनी स्टैंडिंग के मुताबिक भी उनकी वेरी करती है।
अच्छा, ऐसे एक और बड़ा अहम सवाल, क्योंकि जब आपने ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन की बात की थी तो आपने कहा था कि ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन की जो ड्यूरेशन है वो दस साल की है। दस साल के बाद जाके आपको अपना वो ट्रेडमार्क रिन्यूअल करवाना पड़ता है। मैं पेटेंट के बारे में जानना चाह रही हूँ कि अगर मैंने अपना कोई भी फार्मूला रजिस्टर करवा लिया है तो क्या उसकी ड्यूरेशन क्या और क्या इसको भी रिन्यूअल की ज़रूरत रहती है?
देखें, बिल्कुल रहती है, लेकिन इसके अंदर एक खूबसूरत बात यह है कि पेटेंट के अंदर जो क्योंकि फार्मूलाज हैं और वो एक अरसे के बाद वो डिक्लेयर हो जाता है, वो पब्लिक डोमेन में आ जाता है। जैसे इस वक्त अगर आप कोरोना की कोई मेडिसिन की बात करें तो उसकी डिमांड इतनी ज़्यादा है तो शायद कि उसको कोई पेटेंट करवाने जाए तो उसको इस बुनियाद के ऊपर ऑब्जेक्ट किया जा सकता है। लेकिन जनरली ज़ाहिर है इसकी रिन्यूअल की ड्यूरेशन होती है, वो भी टेन ईयर्स है, वो आपको उसके अंदर अंदर आपकी रिन्यूअल करवानी है। फिर जैसे मैंने तज़किरा किया था कि आपने उसको उसको इस्तेमाल करना है, आपने उस पेटेंट को अगर ले के रख छोड़ा है और आप कह रहे हैं कि जी आपने उसको मार्केट नहीं किया या आपने उसके मुताबिक उसको मेडिसिन नहीं बनाई, और मैं ये कह रहा हूँ कि इस तरह के लोग जो हैं वो उनको ज़रूरत है इस मेडिसिन की और मैं उससे बेहतर बना सकता हूँ या मुख्तलिफ बना सकता हूँ या उसी तरह के बना सकता हूँ।
कमर्शलाइजेशन नहीं की, कमर्शियल प्रोडक्शन नहीं की, ठीक।
और मैं ये भी एक ग्राउंड लेके जाता हूँ उस अथॉरिटी के पास कि जनाब ये तो लेके बैठे हुए हैं रजिस्ट्रेशन, ये तो लोगों को दे नहीं रहे, उस तरह से इस्तिफ़ादा नहीं हो रहा। लेकिन लॉ जो है वो बैलेंस करता है चीज़ों को, जहाँ पे वो आपके राइट्स जो हैं वो उसको प्रोटेक्ट कर रहा है तो लोगों के भी राइट्स हैं। अगर आपने फार्मूले को लेके रख छोड़ा है और आप उससे इस्तिफ़ादा नहीं ले रहे तो ये पब्लिक एट लार्ज का या उन पेशेंट्स का जिनको ज़रूरत है उनका तो नुकसान हो रहा है, तो वो एक बैलेंस नहीं आ रहा लॉ के। तो लॉ उस सेंस में फिर उसकी नफ़ी करता है कि जनाब आप इसको इस्तेमाल करें।
आपके राइट्स हैं लेकिन लोगों को भी तो फ़ायदा दें, आपको ही प्रॉफिट मिलेगा लेकिन मार्केट में मेडिसिन तो लेके आए। तो इस सेंस में एक इक्विलिब्रियम जो है वो क्रिएट करना लॉ की मंशा जो है हमें नज़र आता है।
अच्छा, रिजवान ने एक बड़ा अहम सवाल किया था ट्रेडमार्क की दफ़ा में, और वो था इसकी टेरिटरी के बारे में ना, कि आप किस जगह पे, किस कंट्री में या किस एक जिसे कहते हैं लोकेशन पर है और वहाँ पर आपने अपना पेटेंट जो है वो रजिस्टर करवाया, तो क्या आप इसी पेटेंट को उठा के आप किसी और मुल्क में लेके जा रहे हैं तो क्या वो वहाँ पे भी उतना ही प्रोटेक्टेड है कि नहीं है। सो हमारा जो आखिरी सवाल है, सबसे अहम सवाल है, वो यही है कि अगर मैंने अपना कोई पेटेंट, कोई भी फार्मूला पाकिस्तान में रजिस्टर करवा लिया है तो can I carry the same to any other country, और क्या वो वहाँ पे भी प्रोटेक्टेड है कि नहीं?
देखें, दो सूरतें हैं। एक तो पहला सवाल, पहला जवाब ये है कि जनाब अगर आपने पाकिस्तान में करवाया है तो आपको एक सहूलत ज़रूर ज़रूर मुयस्सर होगी कि आप वहाँ पे जाके अपना एक केस स्टैब्लिश कर सकते हैं और आपको रजिस्ट्रेशन के अंदर प्रायोरिटी दी जाएगी as compare to other companies या एंटिटी जो उसको रजिस्टर करवा रही। लेकिन इसका एक दूसरा पहलू ये है कि आप अगर ये अज्यूम करके बैठ जाएं कि I am registered in Pakistan so it means कि I am registered everywhere in the world, तो ये बात गलत है। उसके लिए आपको एक प्रोसीजर अडॉप्ट करना पड़ता है, प्रायोरिटी आपको मिलती है।
ठीक, यानी कहने का मकसद है कि बिल्कुल ट्रेडमार्क की तरह आप अगर किसी और कंट्री में जा रहे हैं तो सबसे बेस्ट प्रैक्टिस यही है कि वहाँ पे भी जाके अपने आप को रजिस्टर करवा लें ताकि वॉयलेशन हो तो आप दोनों मुल्कों में प्रोटेक्टेड फील करें। अच्छा, thank you very much for your time. बहुत अहम डिबेट है जी Patents की कि Patents क्या हैं, गवर्निंग लॉ क्या है, क्या प्रोसीजर है कि आप अपने Patents को जो है वो पाकिस्तान में रजिस्टर करें, और इन केस अगर आप अपने आप को एक्सपैंड करना चाहते हैं other than the boundaries of Pakistan, तो अगर बाहर जाएं तो किस तरह से अपने आप को लीगली प्रोटेक्ट कर सकते हैं। पेटेंट और पेटेंट से रिलेटेड और भी जितनी डिटेल्स हैं जैसे असद ने बताया वो आप आईपीओ की वेबसाइट पर जाके डिटेल्स में पढ़ सकते हैं। See you in the next video.